नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं कर्क राशि, जिनका स्वामी स्वयं चंद्रमा है। आप परेशान क्यों हैं? अगर हैं तो उसका कारण क्या है और उसका निवारण क्या है, हम सब बतलाने की कोशिश करेंगे। कर्क राशि जल तत्व की राशि है और कर्क राशि का स्वामी स्वयं चंद्रमा है। कर्क राशि वाले सुंदर और चंचल होते हैं स्वभाव के भी, और इसके साथ ही इमेजिनेशन के मालिक होते हैं कर्क राशि वाले। ज़्यादातर कर्क राशि वाले ग्लैमर वाले फील्ड में जाते हैं, यानी ग्लैमरस होते हैं। बहुत ही ईमानदार, रिश्तों के मामले में ईमानदारी, प्रेम निभाना तो कोई कर्क राशि वालों से सीखे। दिल के बहुत साफ और कर्क राशि वाले हंसमुख और बहुत ही ईमानदार होते हैं। वफादारी निभाना, वादा निभाना तो कोई कर्क राशि वालों से सीखे। सबों की हेल्प करना, दिल के साफ, कोई भी इनको इमोशनली ब्लैकमेल कर सकता है, किसी की तकलीफ नहीं देख सकते हैं। वैसे दिल के कठोर भी होते हैं, पर सबों की हेल्प करना इनकी प्राथमिकता होती है। दूसरों की हेल्प करने के चक्कर में अपना नुकसान भी कर लेते हैं, लेकिन निडर होते हैं, कभी किसी का बुरा नहीं सोचते हैं। परेशानी का कारण जो है, इनके दिल के करीब होते हैं अपने, उन पर तो ये जान भी न्यौछावर कर देते हैं, परवाह ज़्यादा करते हैं, दिल की गहराई से प्रेम करते हैं। भले ही लोग इनको चीट करता हो, पर प्रेम अंधा होता है ना। सिर्फ प्रेम के वशीभूत होकर सारी चीज़ें इग्नोर कर जाते हैं। ये जितने ईमानदार होते हैं उतना ही सामने वाले से भी एक्सपेक्ट करते हैं। हालांकि लोग मुंह के ऊपर तो इनके दिखाता नहीं है, पर ये आसानी से उनके चक्कर में आ जाते हैं। लेकिन जब ये मुश्किल में होते हैं तो कोई इनका साथ नहीं देता है। आप जिनके बारे में अच्छा सोचते हैं वही आपको लूटना चाहता है, आपको यूज करता है। दोस्तों, अभी अभी 18 सितंबर को बुध का राशि परिवर्तन हुआ है और कर्क राशि वालों आपके करियर में सुधार होगा। साथ अगर आप विदेश जाना चाहते हैं तो उसकी भी संभावना बनेगी। दोस्तों, साथ ही 26 अक्टूबर से 1 जनवरी 2019 तक गुरु और बुध एक साथ आएंगे तो आपकी किस्मत को चमकाएंगे। ये बुध और गुरु का संयोग आपके पंचम भाव में बन रहा है और पंचम भाव में बृहस्पति कारक भी है और अच्छा फल भी देता है और बुध के साथ बैठा हुआ है। बुध और गुरु के एक साथ पंचम भाव में रहने से, बैठने से कंपटीशन में सफलता मिलेगी, वाणी के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, प्रोफेशन में सफलता मिलेगी। साथ ही संतान का सुख की भी प्राप्ति होगी। बृहस्पति बुध की युति पंचम भाव में बृहस्पति मित्र के घर में बैठा हुआ है और अपने दो कारक स्थान को देखता है, यानी कि भाग्योदय होगा आपका इस समय। पिता को भी सफलता मिलेगी। इंडस्ट्रीस्ट लोगों के लिए, बिजनेस करने वालों लोगों के लिए बहुत अच्छा समय है और नौवीं दृष्टि उच्च दृष्टि होती है और आपके राशि पर है, लग्न के ऊपर है, यानी कि मान सम्मान में वृद्धि होने के साथ उत्तम संतान की भी प्राप्ति होगी। व्यवसाय में लाभ होगा, विदेश जाने के भी योग बन रहे हैं और इसके साथ ही भाग्योदय होगा। हर कार्य में सफलता मिलेगी। उच्चाधिकारियों से संबंध बेहतर होंगे, पुत्र संतान का सुख मिलेगा, कंपटीशन में सफलता मिलेगी, सरकारी नौकरी के भी योग बन रहे हैं। तो दोस्तों, इतने सारे अच्छे आपको दिन, अच्छा समय मिल रहा है। इतने सारे दिनों के लिए बहुत ही ज़्यादा आपके लिए भाग्योदय वाला सब बात है और इसका पूरा फायदा तो आपको मिलेगा ही। तो अब परेशानी का कोई कारण ही नहीं बनता है। दोस्तों, साथ ही 17 सितंबर से 17 अक्टूबर तक सूर्य कन्या राशि में रहेंगे तो कर्क राशि वालों के करियर में भी लाभ होगा और बदलाव के भी योग बन रहे हैं। आर्थिक स्थिति भी अच्छी बनी रहेगी। अपने कान नाक गले की लेकिन आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, हल्का सा इसमें स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती है, पर आपका बहुत अच्छा वक्त है। दोस्तों, आपकी परेशानी का कारण क्योंकि आपकी तरफ लोग आकर्षित होते हैं, हो सकता है जो आपके गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो या प्रेम प्रसंग आपका है, यहाँ पर प्रेम संबंध भी बनेगा क्योंकि बहुत अच्छा समय है। विपरीत लिंगी से तो लेकिन थोड़े से सावधान रहिएगा, खासकर आप लड़कियों से आप सावधान रहिएगा। पर्सनल बातें कभी भी किसी से शेयर ना करें और इसके साथ ही दुश्मनों से भी सावधान रहें, क्योंकि वैसे तो आप ईमानदार होते हैं, स्वभाव के अच्छे होते हैं, पर गुप्त दुश्मन भी होते हैं आपके, इसलिए जो आपको ऊपर उठते हुए देखना नहीं चाहते हैं, थोड़ा सोच समझ कर ही कार्य कीजिएगा। इसके साथ ही हम आपको बतलाते हैं, अगर लाइफ में आपके संघर्ष है तो आप उससे बचने के लिए क्या करें। दोस्तों, कर्क राशि वालों को हनुमान जी की उपासना अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि हनुमान जी इनकी सदैव रक्षा करते हैं और हनुमान जी ही इनके इष्ट देव हैं। इनका भावनात्मक संघर्ष होता है, जैसा हमने आपको बतलाया, बहुत ही ईमानदार होते हैं और इमोशनल वाले पार्ट इसका इनका चूंकि कमज़ोर होता है, इसलिए यहाँ पर दिल वाला पार्ट इनका थोड़ा कमज़ोर होता है। संतान या वैवाहिक जीवन को लेकर इनका संघर्ष होता है और किसी मामलों में संघर्ष नहीं होता है, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि कर्क राशि वाले अमीर होते हैं, पुश्तैनी जमीन जायदाद वगैरह इनके बहुत होते हैं। रोज़ सुबह आप हनुमान चालीसा का पाठ करें बृहस्पतिवार के दिन, और साथ ही बृहस्पतिवार के दिन निर्धनों और बुजुर्गों में पीली मिठाई बांटें। और हनुमान चालीसा तो आपको नित्य प्रातः करना ही चाहिए, लाइफ टाइम आप कीजिए, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। आप इससे लाभ जरूर उठाइए और खुश रहिए, मस्त रहिए। साथ ही कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, हम फिर मिलेंगे।